हुआ है अ数 है स्वालर है उमा जी दिली से हमाड़े साथ स्वागत है आपको उमा-जी इसमीज अपने बारे में पूछनहे और यको में πुछना है यह मे मैभा खालमिल रहती है और एक ना क्रिक को यहाद मे यह मुझे लह पन्साद मेरेफ थे多 palavrasknow उमर बता दीजे अपनी मेरी 53 है सर अच्छा 53 साल हंजे और शूगर भी है मुझे ठीक है आपने कोई सौनोग्राफी कराई पेट की माइना कराया नहीं वो तो नहीं करवाया यह यह प्रॉबलम मुझे अभी कुछी दिनों से है मतलब एक दो मीने से है ठीक है अब हस्बेंट को ना एक तो हाड की पॉबलम है और उन्हें शूगर है और आज कल ना उनकी सांस खूल जाती है वो थोड़ा सा भी चलते हैं बड़ी वीकनेस महसूस हो रही है आप दोनों हेल्दी है मेरे हस्बेंट ज्यादा है मेरा तो वेट 58 है और उनका होगा 75 85 के आज पास अच्छा देखिए अपने हस्बेंट को गरम पानी प्लाय करिए एक दिन में पांच बार यह उनके लिए दवाओं से भी अच्छा है और शूगर हाट प्रॉबलम और कॉलिस्टॉल इसके लिए मैंने अभी एक नस्खा बताया था आप अगर देख रहे थे चैनल देखिए लीमू का जूस निका लिए अद्रक का जूस निका लिए लेसन का जूस निका लिए और जैतून का सिर्का मिलता है ज़र मुश्किल से मिलेगा लेकि जैतून का इस सिर्का ले इन सब को हम बजान यानि बराबर एक एक लीटर सब को लीजे मिला दीजे और इसके तीन चमच सुबह न ब्लॉकिज नहीं होने देगा, होगा तो कोल देता है, अच्छा नस्खा आए, काफी भरोसे का नस्खा है, यह उनको शुगर को कंट्रॉल करेगा, वो दवा भी खाते रहें जो शुगर की खाते हैं, लेकिन यह शुगर की दवाओं के नुखसानाद को रोक लेगा, और आप आपने कोई दवा बना के अपना हैस्बेंट को दिये, आपके जो दर्द होता है, मैं चाहता हूँ कि आप उसकी सौनोग्राफिय जरूर कराएं, ऐसी कैफियत में अकसर पत्री पित्ते में हो जाती है, यह उम्र और यह मर्ज, तो मैं चाहता हूँ कि आप अपना सौनोग् के पत्री है के नहीं है, पत्री हो तो फिर उसका इलाज करना है, और एसी डिटी हो तो एसी डिटी की दवासे चली जानी से, यह कैफियत पत्री होने की अलामत है, मेरे तजर्बे के मताबिक, अगर नहीं है पत्री, तो फिर आप के लिए बहुत खुशी की बात है, आप ए एक दिन में पांच बार तो आप दोनों से अत्मन रह सकते हैं हमारे सथ अशोग जी हैं बंगाल से स्वागत है आपका आदा अशोग जी बताईए क्या सवाल है यहाकिम साथ मेरा दरसल भूतने में बहुत ज्यादा दर्द रहता है और इसके लिए कोई हिलाज है तो बता जी कितनी एज कितनी है आपकी ऐसोग जी जी इज़ है 52 एज अच्छा देखिए एक घर-ailoo इलाज ही है देखिए एक गॉंड आता है जैसे आप तरथा तरह के गॉंड समझते हैं हिंग भी खौंड है जो हिंग आप कहां इस्तमाल होती है कीकर का गॉंड इस्तमाल होता है जो म गौन्द आता है आप लिख लीजे उसे गौन्द सिया यानि काला गौन्द गौन्द सिया एक कड़वा गौन्द है बाकी गौन्द कड़वे नहीं होते हैं पीके होते हैं या कसेले होते हैं लेकिन गौन्द सिया मतलब काला होता है और कड़वा होता है और ये खुराक आपक तो ऐसे 10-11 रुपे रोज की खुराग पड़ेगी यह आप ले लीज़े गौनसिया यह मैटेरियल है राव मैटेरियल इसका पाउडर बनाई है कूट कर पीस कर जैसे भी ग्राइंडर में और आदा गिराम सुबा नाश्टा करने के बाद और आदा गिराम शाम को आप इसे प अगयर चर्वी के दूट से जैसे आपके हालाते आप गरीब हैं तो पानी से भी फायदा करेगा और जूस पीने के आपके हालाते तो उससे भी फायदा करेगा आप दूट पीने के हालाते उससे भी फायदा करेगा और यह आप अगर 100-500 ग्राम ले ले लेंगे तो यह खतम करने होंगे चलिए नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं हमारे साथ गुलफाम शेक अमराबती से जुड़ गए है स्वागत है आपका हलो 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 बताइए जी मैं गुलफाम शेक वरा अमराबती से मुझे हाकिन साथ से पूछना था कि सर मुझे यूरीक आसिट का काफी प्रॉब्लम है उसके कारण अभी बोन्स में काफी दर दोना स्टार्ट हो गया है कुश्टिंस मेरी एच ट्वेंटी-फॉर है चीक है अच्छा देखिए जिन लोगों को भी यूरीक आसिट की परिशानी है तो वो खटी चीज़े ख़ाना बंद कर दें चाहे आम खटा हो तो नहीं कहाएं मीठा हो तो खालें दैए खटा हो तो नहीं कहाएं मीठा हो तो खालें यहां तक के लीमू, आम का अचार यह साब बगेर दवा के भी आप ठीक हो सकते हैं और ये एक फंक्शन है जो यूरिक एसिड हमारे जिसम में होना बहुत जरूरी है लेकिन जब जरूरत से ज्यादा हो जाता है तो वही हमें तकलीफ देने लगता है हमारे जोड़ों पर जाकर ये एसिड एक नमक के खिसम का होता हो बै हरीदें साफ सूफ करें और हलका सा भून के पारडर बना ले और इस में गान मौरिंगा आता है थड़ा महंगा आता है गान मौरिंगा एक ten एक राव मैटिरियल है इसको आप 100 ईक जरूर्ण मिला लें ये पौर्डर मिक्स कर लें आपस में और सुबा खाने से पहले या खाने के बाद एक चोटा चाय का चमच खाएं रोजाना और बहुत ज़्यादा बीमारी हो तो शाम को भी एक चोटा चाय का चमच पानी के साथ लें गरम पानी हो तो बहुत बेतर है यह जितने मैटेरियल मैंने आपको औरो मैटेरियल बता है इसके खतम होने तक या उससे पहले आपका बीमारी का ठीक होना मुम्किन है चलिए सी के साथ नेक्स्ट कॉलर है रशमी जी दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका हेलो हेलो जी बताईए क्या जानना चाहते है हम जी मेरे पूझना है मेरे पेट में बड़ी दिक्कत रहती है जैसे ही खाती हूं मुझे मोशन जाना पड़ता है और ऐसे लगता है जैसे पेट में शर्लिंग ती है सारा दिन रख रहता है कोई सोनोग्राफी कराई या आपने माइना कराया अपने कुछ पर निक्राया यह मुझे ना एक महीने से प्रॉब्लम होई है और मुझे शूगर भी है ठीक है ठीक है कम उमर में शूगर हो गई आपको और अगर अपना चेक अप करा लें तो बहुत अच्छा है और देखिए शुगर का इलाज आप करते होंगे और शुगर वाला पेशेंट को पेट में प्रॉबलम भी रहती है एक इलाज है अगर आप करने देखिए सिर्के आपने बहुत देखे होंगे सेप का सिर्का आता है जैतून का सिर्का जैतून यानि ओलिव ओल आता है न तो ये ओलिव का सिर्का आता है ये आप रात को सोते समय दो या तीन चमच एक गलास पानी में डालें और पी कर सो जाय करें आपकी शुगर भी कंट्रॉल करेगा और पेट में भी बहुत फायदा करेगा आपको आप इसे लेके देखें आपको फायदा मुम्किन है तो चलिए आपको फायदा ही फायदा हो सकता है दर्श को देखे तभी तो आप लोग उसे कहा जाता है कि आप लोग युनानी पद्धिती से जुड़िये आप लोग घरेलू उपचार अपना ये जहां आप लोग सिर्फ डॉक्टर्स के चक्कर लगा लगा के ठक चुके होते हैं और तब भी आप लोग सिर्फ और सिर्फ दवाईयों पे निर्भर हो जाते हैं ना जाने कितने रोग आपके शरीर को जकर लेते हैं तो अगर आप लोग हकीम सहाब जी से बात करना चाहते हैं तो नंबर्स आप लोगों के सामने लगतार दिखाये जा रहे हैं इन्ही नंबर्स पे आपको संपर्क सादना है आईए बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से हमारे साथ रमेश जी है मुंबई से स्वागत है आपका अलो जी बताइए क्या जाना चाहते हैं जी मेरी एज जो है और मेरे बाल बहुत जड़ने रखेंगे हैं जी नजला वगएरा नजला कुछ नहीं रहता हूँ बाकी सेयत मनूब बाल भीड़ने हैं मेरे ठीक है तो देखें मैंने भी तकरीबन 20-20 साल महरास्त में गुजा रहे हैं और देखें मैं बड़ा आदमी हूँ और मेरे सारे बाल औरिजनल हैं और वहां महरास्त में मुझे भी ये परिशानी होई थी कि मेरे बाल गिरने लगे थे तो वहां पर जगा जगा पर हर गली पर नुकड़ पर नारियल पानी मिलता है मैंने रोज पीना शुरू किया और मैं तो बहुत ज़्यादा पीता था आप एक नारियल पानी रोजाना पिया करें आपके बाल जढ़ना बंद हो सकते हैं आप एक कुशिश करें एक घरे लिए उपाय है आप करके देख सकते हैं चलिए नेक्स्ट कॉलर है राजेश जी दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका राजेश जी जी बताइए प्रश्न कीजिए मैं मेरी बेटी की ना बहुत तिवित खराव है मैंडम जी वो पीवी है मैंडम जी एक बार दुबारे मतना इए नेरी गोटी है पूर निमा पंदरा साथ की बेटी मैंडम इसको टीवी है यह लेटी तो मैंडम खान सी ब्रॉट कि दिख जी चिख जी जी मैं समझ गया और आपकी तकलिफ मैं महसूस कर सकता हूँ देखिए टी बी का सबसे अच्छा इलाज अलोपैट में है और जो आप इलाज कर रहे हैं वो छोड़ें नहीं और अगर पेट मैं से पानी निकालने की ज़रुद पड़े तो वो भी निकल वाए वो बहतरी इलाज है और एक घरे लू नुसका ये साथ में देना शुरू करें अगर हम लोग गाउंगों की जबान में कहते हैं लिसोडा लिसोडा आप समझ सकते हैं वरना लिसोडा लिक लीजेए लिसोडा आप लिकेंगे और फिर सच करिए अपने सेल फोन में लिसोडा कैसा होता, आपके सामने आजाया कुल के, सस्ता आता लिसोडा खरी लीजे थोड़ा सा 200 ग्राम और ये गोल-गोल वो होते हैं पीस होते हैं ये एक चम्मच में जितने चोटे चाय की चम्मच में इसे डेड़ गिलास पानी में भिगो दे थोड़ी देर फिर आधा गंटे बाद इसे उबा लें और इतना उबलने दे के पानी आधा रह जाए और ये बच्ची को दिन में एक बार कम असकम जरूर पिलाया करें और अपने डॉक्टरों को फालो करे जो उनको इंजक्शन या दवाई चल लएगी वो जरूर दें और अगर पानी निकालने की जरूर पड़े तो जरूर निकल वाएं उससे बहुत आसानी हो जाएगी और ये लिसोड़ा उनके अंदर दुबारा से टीवी निपन अपने देगा और सेहत अच्छी हो जाएगी बुखार में कमी करेगा और ये भी आप जारी करें और अपने डॉक्टर को फॉलो करें बिलकुल राजेश जी परेशान होने की बात जरूर है लेकिन जो बाते आपको यहाँ पे अभी हकीम सहाब जी ने बताई हैं उन बातों को फॉलो कीजिए और जो आप डॉक्टरी प प्रामियाब हकीमों में से एक जो आपके सभी रोगों का निवारन बता सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को सीधा घरे लूप चार बताया जाते हैं आपकी किच्टन से आप लोगों को जोड़ा जाता है आयरवेद से जोड़ा जाता है युनानी पद्धिती से अगर आप लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं पोन उठाए नबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगतार दिखाये जा रही है